नाइट शेड फैमिली से बिलोंग करने वाले वाइल्ड ब्रिंजल के दो स्पीसीज सोलेनम टोरवम और सोलेनम वायरम अपने बीजों में पाए जाने वाले डोरमेंसी की वजह से जाने जाते हैं और यही वजह है कि इन बीजों के ankuran में दिक्कत आता है। या तो जर्मिनेशन होता ही नहीं या फिर होता है तो बहुत ही कम होता है। इन ग्लास में अलग अलग ट्रीटमेंट्स का यूज किया गया है, जिनकी सांद्रता अलग अलग है। इन ट्रीटमेंट्स के सॉल्यूशन में Jungli baigan के बीजों को 24 घंटे मतलब एक दिन के लिए डुबो कर रखेंगे। फिर इन ट्रीटमेंट्स का जर्मिनेशन पर क्या इफ़ेक्ट पड़ता है उसे हम आने वाले कुछ दिनों में देखेंगे। इसमें ट्रीटमेंट्स को अरेंज किया गया है। हम देख सकते हैं कि ट्रीटमेंट एक को अधिक संख्या में लिया गया है, हालाँकि इनकी सांद्रता अलग अलग है। पहले ट्रे का ऊपर वाला रो सोलेनम वायरम का है और नीचे वाला रो सोलेनम टोरवम का है। इसी तरह का अरेंजमेंट नीचे वाले ट्रे में है। यहाँ ऊपर वाला रो सोलेनम वायरम का है, इसमें कुछ अधिक मात्रा में बीज डाले गए थे। ये नीचे वाला रो सोलेनम टोरवम का है, इसमें कम मात्रा में बीज डाले गए थे। ये वाला ट्रीटमेंट और ये वाला ट्रीटमेंट 10 तारीख को लिया गया था। इसमें ट्रीटमेंट के रूप में नॉर्मल वाटर था। इसमें 11 दिन बाद भी कोई पॉजिटिव रिजल्ट नहीं दिखा है। इसी तरह ये वाला और ये वाला सात तारीख को ही लिया गया था। पंद्रह दिन बाद भी कोई पॉजिटिव रिजल्ट नहीं आया है। इसमें ट्रीटमेंट नॉर्मल वाटर था। ये चार ट्रीटमेंट सात तारीख को लिया गया था। इन दोनों में चार और पाँच दिन में ही प्री जर्मिनेशन दिख गया था और इन दोनों में छः और सात दिन में प्री जर्मिनेशन आया था। इन दोनों में सात दिनों में ही प्री जर्मिनेशन दिखा था और इन दोनों में नौ दिनों में प्री जर्मिनेशन आया था। इस टेस्ट में नॉर्मल वाटर के यूज से मैक्सिमम पंद्रह दिन तक भी कोई पॉजिटिव रिजल्ट नहीं दिखा है। ट्रीटमेंट एक के एक निश्चित सांद्रता, तापमान और नमी के एक्सपोजर से सीड जर्मिनेशन पीरियड और जर्मिनेशन रेट में काफ़ी पॉजिटिव इफेक्ट आया है।